Good morning students, I am your English teacher Sarita Chauhan. मैं आपको पढ़ाऊंगी English grammar. So please let's open your book. Students, हम, मैं आपको अभी पढ़ा रही हूँ chapter third common and proper noun. आज ये हमारा लेक्चर थर्ड है और आज हम आज आगे की एक्सरसाइज डिस्कस करेंगे। Circle the common nouns in the following sentences. ये कुछ सेंटेंसेस दिए हुए हैं, इनमें जो कॉमन नाउन है वो सर्कल करनी है। ओके, तो number one, this is my uncle. यह मेरे अंकल हैं। अंकल तो बहुत होते हैं, पर उन्होंने अंकल का कोई नेम नहीं दिया हुआ है, सिर्फ बताया है कि ये मेरे अंकल हैं। तो अंकल एक जनरल नेम हो गया, तो इसे हम सर्कल कर देंगे। ये एक कॉमन नाउन है। Pilots fly aeroplanes. Pilots fly, pilots तो पायलट एक नेम हो गया, लेकिन यहाँ पे हम कॉमन नाउन के बारे में बात कर रहे हैं। फ्लाई एरोप्लेन्स, एरोप्लेन्स तो बहुत सारे एरोप्लेन्स होते हैं, तो ये एक कॉमन नाउन है, इसे हम सर्कल कर लेंगे। Next, that shop sales book. ये एक दुकान के बारे में बताया जा रहा है जो किताबें यहाँ पर बेची जाती हैं। तो बुक्स, बुक्स एक ये जनरल नेम है, यहाँ पे किसी पर्टिकुलर बुक का नाम नहीं बताया, इसलिए बुक्स हमारी कॉमन नाउन है, इसे सर्कल करेंगे। Next, dogs like to chew bones. Dogs को बोन्स चबाना अच्छा लगता है, तो डॉग्स, डॉग्स एक जनरल नेम है, इसे सर्कल करेंगे, ये कॉमन नाउन है। She is my teacher, यह मेरी टीचर है। टीचर एक कॉमन नाउन है, एक जनरल नेम है, इसे सर्कल करेंगे। I play with toys, मैं टॉय के साथ खेलता हूँ या खेलती हूँ, तो टॉय एक जनरल नेम है, ये कॉमन नाउन है, इसे सर्कल करेंगे। नेक्स्ट देखिए, circle the proper noun in the following sentences. ये सेंटेंसेस दिए हुए, ये कॉमन नाउन के सेंटेंसेस थे और ये प्रॉपर नाउन के हैं, तो इसमें हम जो प्रॉपर नाउन होगा उनको हम सर्कल करेंगे। Number one, Ben will buy the fruits. Ben, Ben ने कुछ फ्रूट्स, बेन कुछ फ्रूट्स खरीदेगा, तो बेन एक नेम है, एक लड़का के बारे में यहाँ बताया जा रहा है, पर वो लड़के का नाम बेन है, तो ये एक स्पेशल नेम है, तो इसे, ये हमारी प्रॉपर नाउन है, तो इसे हम सर्कल करेंगे। सुमन is a teacher, यहाँ पे एक टीचर के बारे में बताया जा रहा है, पर उस टीचर का नाम सुमन है, एक पर्टिकुलर नेम है उस टीचर का, तो सुमन को सर्कल करेंगे, ये एक प्रॉपर नाउन है। My cat is name वाइटी। यहाँ एक कैट के बारे में बता रहे हैं, पर ये बताया उस कैट का नाम वाइटी है, तो ये हमारी प्रॉपर नाउन हो है, तो इसे हम सर्कल करेंगे। India is a big country. Countries तो बहुत सारी होती हैंगी, अगर यहाँ पे इंडिया नहीं दिया होता, सिर्फ कंट्री दिया होता तो कंट्री हमारी कॉमन नाउन हो जाती, लेकिन यहाँ इस कंट्री, लेकिन यहाँ कंट्री का नाम दिया हुआ इंडिया, तो इंडिया हमारी प्रॉपर नाउन है, एक स्पेशल नेम है उस कंट्री का, तो ये प्रॉपर नाउन है, इसे सर्कल करेंगे। They are going to Mumbai, वे मुंबई जा रहे हैं। अगर होता they are going to market या मुंबई नाम नहीं दिया होता, लेकिन यहाँ पे एक स्पेशल नेम दिया हुआ है मुंबई, तो ये एक स्पेशल नेम है, तो ये हमारा एक प्रॉपर नाउन हो गया। ये सिटी का एक स्पेशल नेम दिया हुआ है, तो एक प्रॉपर नाउन हो गया है। Riya and Tina are playing in the park. Riya और टीना दोनों के स्पेशल नेम है, बताइए टू गर्ल्स हैं और दोनों के नेम दिए हुए हैं, रिया एंड टीना, ये दोनों के नेम बताएं तो ये स्पेशल नेम्स हो गए, तो ये हमारी प्रॉपर नाउन हो गई है, तो इसे हम सर्कल करेंगे। फन टाइम, ये आप अपना होमवर्क ये आप अपने आप से करेंगे। Paste pictures in the boxes and write common और proper noun next to the picture. यहाँ पर अपने बेस्ट फ्रेंड का लगाइए फोटो और यहाँ किसी भी एनिमल का फोटो लगा लीजिए और फिर कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन मेंशन कीजिए। स्टूडेंट्स, ये एक्सरसाइज मैंने आपको एक्सप्लेन करी है, I hope आपको समझ में आई होगी। You enjoy my class, have a nice day.